कि अग्याइब करेंगे अग्याइब करेंगे तो आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल में और आज हम सीरीज की मदद से शिलिंग फैन को टेस्टिंग कैसे करते हैं वो सिखे के तो सबसे पहले हम यहाँ पे सप्लाइदेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सप्लाइदेने पर बल्ब हलके से क्लो कर रहा है लेकिन फैन कुम नहीं रहा है यानि कि सिलिंग फैन में कुछ खराबी है तो सबसे पहले हम यहाँ पे कनेक्टर को ओपन कर लेंगे और उसमें से सारे वायर्स अलग कर देंगे तो यहाँ पे हमने सारे वायर को कनेक्टर में से अलग कर दिया है यहां हम देख सकते हैं कि एक वायर कॉमन होता है और एक रणिंग और स्टार्टिंग वायर को दो कैपिश्रट के वायर के साथ कनेक्ट किया होता है ऐसे मिलके तीन वायर आउटपुट निकलता है तो यहा से पहले हम एक सिरीज का एक वायर कोमन वायर को टॉच करेंगे और एक रनिंग वायर को टॉच करेंगे तो यहां चार्ज करना बहुत ज़रूरी है वहना आपको रख सकता है तो यहाँ पे हमने capacitor के wire को अलग कर दिया है अब हम यहाँ पे capacitor को चेक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बल्ब हलका सा क्लो कर रहा है यानि कि capacitor बिल्कुल सही है और capacitor को डिस्चार्ज करना जरूरी है वरना आपको जड़का लग साता है जो मैंने आपको पहले भी बताया है अब हम यहाँ पे सारे wires को अलग-अलग कर देंगे यहाँ पे देख सकते हैं आप दो रनिंग के वायर होते हैं जो रेड कलर के होते हैं और जो दो ब्लेक कलर के हैं वो स्टार्टिंग कोईल के वायर है इन दोनों को हम दो दो करके शिरिद से चेक करेंगे तो सबसे पहले हम यहाँ पे दो ब्लेक वायर जो स्टार्टिंग के हैं उसको सप्लाई देते हैं तो बल बलका सा ग्लो कर रहा है यानि कि यह कोईल बिल्कुल सही है अब हम रनिंग कोईल को सप्लाई देंगे तो यहाँ पे बल बिल्कुल भी ग्लो नहीं कर रहा है यानि क कि इस कोईल में कुछ खराबी है और हम यहाँ पर कोईल का बॉडी सुट च्यक करेंगे तो यह सबसे पहले हम शीरीज के दो वायर को बॉडी से टच करेंगे उसके बाद एक एक वायर को कोईल के टर्च करके देखेंगे अगर बलब ग्लो करता है तो यह फ्यान बॉडी अभी तक नहीं हुई है तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगले वीडियो में हम इस खराब से लिंप्यान को ठीक कैसे करते हैं वह बताएंगे अगर आपको ये वीडियो पसंद आये तो लाइक कीजिए और इस वीडियो को शेर कीजिए जय हैं जय भारत